Digital service चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज क्वार्टर टू के रिजल्ट्स, मैंने बहुत सारे रिजल्ट्स के वीडियो डाल रखे हैं। Asian Paint, India Mart, I E X, एक से बढ़कर एक रिजल्ट पेश किए हैं कंपनियों ने। तो आज ऐसा ही एक penny stock, इसके रिजल्ट भी बहुत आउटस्टैंडिंग आए हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं, लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा अगर आप चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अभी हम आ चुके हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पर मैंने पीडीएफ डाउनलोड करके रखी हुई है। चलिए देखते हैं टोटल इनकम। टोटल इनकम इस बार आई वैल्यू इन मिलियंस में है, तो मैं आपको कन्वर्ट करके बताऊंगा करोड़ में। तो 167.26 करोड़ का टोटल इनकम निकल करके आ रही है सितंबर क्वार्टर टू फाइनेंस एफ वाई 2022 का जो रिजल्ट है इनका। उसमें अगर आप पिछले क्वार्टर से तुलना करेंगे तो इसमें 13% की ग्रोथ देखने को हमें मिल रही है। ये आप देख सकते हैं 13% की ग्रोथ देखने को मिल रही है। जो पिछले क्वार्टर में इनका टोटल इनकम थी वो थी 147.98, यानी कि 147 करोड़। मोटा मोटा हम 148 करोड़ की इनकम मान लेते हैं। और इस बार जो निकल करके आ रही है 167 करोड़ की आ रही है, राइट। जो डिफरेंस आ रहा है 13% का। अगर आप ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की ग्रोथ की बात करेंगे तो मैसिव जंप देखने को मिल रही है हमको 42.4% की। एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट का संकेत दे रहा है। अगर हम बात करें एबिटा की, यानी कि earning before interest taxes depreciation and amortisation, तो उसमें इनका जो रेवेन्यू निकल करके आ रहा है वो है 41.29, यानी कि 41 करोड़ 29 लाख 20 हज़ार का, जो पिछले Q one F Y twenty two में 3824 का था, जिसमें 8% की एक हमें ग्रोथ, नॉमिनल ग्रोथ देखने को मिल रही है। बात करें हम ईयर ऑन ईयर, तो एक बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है हमें 81.9%, यानी ऑलमोस्ट डबल। तो रिजल्ट बहुत ही शानदार देखने को मिले हैं हमको इनके। बात करें हम डेप्रिसिएशन की, तो वो है 8.67, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में 8.74 था। और पिछले एफ ईयर ऑन ईयर की बात करें तो 4.4% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू होता है, हम जब किसी भी कंपनी के रिजल्ट्स देख रहे होते हैं तो हमको रेवेन्यू से मतलब तो होता ही है, लेकिन रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट में क्या ग्रोथ आई है कंपनी की, वो भी एक देखना बहुत ज़रूरी होता है एक इन्वेस्टर के लिए या एक ट्रेडर्स के लिए। तो अगर हम बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो वो निकल करके आ रहा है 30.63, जो कि पिछले क्वार्टर में 27 पॉइंट था, 27 करोड़ का था। इस बार 30 करोड़ एक तिरसठ लाख का देखने को मिल रहा है हमको, जिसमें हमको 13.5% की ग्रोथ देखने को मिल रही है। आउटस्टैंडिंग रिजल्ट है। ईपीएस की बात अगर हम करें तो ईपीएस में भी ग्रोथ हमको देखने को मिली है 0.41 से 0.46। कैश प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो जो प्रॉफिट निकल करके आ रहा है कंपनी का सारे टैक्सेस काटने के बाद वो निकल करके आ रहा है इकतीस करोड़ पचपन लाख का शुद्ध मुनाफा हुआ है कंपनी को। अगर हम बात तुलना इसकी करें पिछले क्वार्टर से तो वो ट्वेंटी नाइन करोड़ की थी। कई कंपनियां, बड़ी कंपनियां के रिजल्ट्स भी आए, जैसे एशियन पेंट, इंडिया मार्ट, तो उन्होंने ईयर ऑन ईयर तो अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन अगर आप बात क्वार्टर ऑन क्वार्टर की करते हैं तो उनमें गिरावट देखने को मिली है। लेकिन यह एक छोटी सी company, penny stock, penny stock कहना गलत होगा, ऐसे तो ये सत्तर रुपये का स्टॉक था, इसने वन इक्वल टू टेन का स्प्लिट दिया था, तो ये स्टॉक बहुत छोटा हो गया था। लेकिन अगर आप बिजनेस मॉडल देखते हैं तो यह एक डाइवर्सिफाइड कंपनी है, पेपर, यान, केमिकल और वीट, वीट का जो वो होता है भूसा जिसको हम बोलते हैं, तो उस भूसे से ये जो है एक पर्यावरण को भी कोई हानि ना हो, नहीं तो कागज़ बनाने के लिए हम प्रयोग करते हैं पेड़ का, लकड़ी का, लेकिन ये भूसे से जो है बना रहे हैं, एक बहुत ही अहम रोल अदा कर रहे हैं। और अभी हाल ही में एक इन्होंने बहुत अच्छा अनाउंसमेंट किया था कि ये सोलर एनर्जी में भी उतर रहे हैं। तो अगर आप इनके प्रॉफिट की बात करें तो जो कैश प्रॉफिट निकल के इस बार आया है इकतीस करोड़ पचपन लाख का, जो पिछले साल सितंबर 2020 के क्वार्टर में मात्र 18 का था, जिसमें बहत्तर परसेंट की एक बहुत अच्छी ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है। बात करें तो कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है, 36% का डिविडेंड दिया है। तो इसकी अगर हम फेस वैल्यू की बात करें तो कंपनी का जो फेस वैल्यू दस रुपये की है, यानी कि आपको छत्तीस पैसे का डिविडेंड भी मिला है। तो रिजल्ट बहुत आउटस्टैंडिंग है। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो करंट प्राइस पर आप एंट्री ले सकते हैं, और अगर आपको यह स्टॉक गिरावट में मिलता है तो बिना देरी किए इस स्टॉक में निवेश करिए। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका जो व्यू होना चाहिए वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। अगर आप इस कंपनी में पाँच से दस साल होल्ड करते हैं तो डेफिनेटली आप एक मल्टी बैगर रिटर्न देने का हिम्मत रखती है कंपनी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट डे। जय हिंद, जय भारत।